हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे ancient history का पार्ट वन। इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following, which among the following chronology is correct regarding four Samvat. Samvat क्या होती है जो हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग जो बताना है इसमें आंसर कि पहला कौन सा कैलेंडर आया था, उसके बाद कौन सा कैलेंडर, उसके बाद कौन सा कैलेंडर। फर्स्ट में आया था सका, राइट, सका आया था फर्स्ट में। सेकंड में आया था आपका गुप्ता, ठीक है। थर्ड में आया था आपका हिजरी सामंत और फोर्थ में आया था ग्रेगोरियन कैलेंडर। तो इसमें सका फर्स्ट आएगा, सका है इसमें, तो इसमें से कोई भी आंसर मैच नहीं हो रहा, तो ये आंसर विल बी राइट होगा, राइट। सका, सका की अगर हम बात करें, ये 78 एडी के अंदर आया था और इसको कौन लेकर आया था? कनिष्क, राजा कनिष्क। गुप्ता का जो है ये, ये आपका 320 एडी में आया था। और जो हिजरी सामंत है, ये जो हिजरी है, ये आया था 622 एडी के अंदर। और जो आज हमारा इंग्लिश कैलेंडर, जिसको हम ग्रेगोरियन कैलेंडर बोलते हैं, ये आया था 24 फैब 1582। 24 फैब को हम जो इसको मानते हैं 1582 का इसका जो है राइट। अगर इसको हम स्पेसिफिकली लिखें 78 एडी हमारा सका हो जाएगा और 320 एडी हमारा गुप्ता हो जाएगा, 622 एडी हमारा जो है हिजरी हो जाएगा और लास्ट में ग्रेगोरियन कैलेंडर आया था, ये तो उसको फिफ्टी, 1582 हम बोल सकते हैं, राइट। ये इसका टाइम पीरियड रहेगा। आगे हम बात करें question number second, the home of Gargi, Maitreyi and Kapila was at. Home कौन सा था इसमें? गर्गी, मैत्री और कपिला का, ये तीनों कौन थे? ये जो है वीमेन, ये वीमेन थी फिलोसफर्स, और इनका जो घर है वो माना जाता है Mithila. Mithila will be right answer. Third पढ़ें, which area of India was known as the Avantika in ancient times. Ancient times में अवंतिका का जो शहर का नाम था वो जो है किसका था? तो जो मालवा है उसका जो पुराना नाम जो है अवंतिका था और ये मध्य प्रदेश में है। और ये जो बैंक ऑफ शिप, शिप्रा जो रिवर है उसके ऊपर है ये। और अगर हम बात करें काफ़ी पावरफुल किंगडम रहे हैं, जैसे अवंती, वत्सा, अवंती हो गया आपका, ठीक है, वत्सा हो गया, कोशला हो गया, ठीक है, और मगध हो गया, ठीक है। मगध तो बहुत अच्छे से पता होगा सभी को, ये जो है मौर्यन एम्पायर का ग्रेट मौर्यन एम्पायर यहीं से स्टार्ट होता है, मगध वाला इलाका, बिहार जो है यूपी वाला। आगे हम बात करें question number 4, The social system of the Harappans was, social system कैसा था हड़प्पा का, मतलब क्या वहाँ पर कोई अकॉर्डिंग टू जो हमारे वेद्स हैं उसमें चार वर्ण दे रखे हैं, क्षत्रिय, राजपूत, शूद्र या, या जो है वेश्या, ऐसा कुछ था उनके अंदर? बिल्कुल नहीं था। फेयरली जो है एग्लिटेरियन जो है उसके अंदर था बिल्कुल, ठीक है, आ, समानतावादी था बिल्कुल प्योरली, ठीक है। इसके अंदर जो है कोई भी फ़र्क नहीं था, किसी के अंदर कोई स्लेव लेबर बेस नहीं था, कुछ भी कलर बेस कुछ भी नहीं था, कास्ट बेस्ड कुछ भी नहीं था, जस्ट लाइक, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर फाइव, आगे हम क्वेश्चन नंबर फाइव करें। Which of the following Ved provides information about the civilization of the early Vedic age. Early Vedic age की कौन हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाता है? तो वो है ऋग्वेद, ठीक है। ऋग्वेद को माना जाता है कि जो है सेवन हंड्रेड से लेकर इलेवन हंड्रेड बीसी की बन, बार जो है बीच में इसको जो है लिखा गया था। और जो है इसके अंदर जो है डिटेल अकाउंट है पूरा का पूरा, इसमें लाइफ ऑफ द पीपल, पहले लोग कैसे रहते थे, ठीक है। ऋग्वेद में भगवान की जो प्रार्थना है कैसे करते हैं, यजुर्वेद में युद्ध के बारे में, अर्थवेद में आपको पूरा का पूरा जो है जो जादू टोना है उसके बारे में है, और जो सामवेद है उसमें पूरा म्यूज़िक के बारे में है। आगे करें question number six, university which become famous is the post Gupta era. Gupta के बारे में, जो पोस्ट गुप्ता का मतलब है बाद में जो फेमस हुई काफ़ी, ठीक है, गुप्ता के टाइम में ही बहुत फेमस थी ये तो, ठीक है। अगर हम बात करें नालंदा यूनिवर्सिटी जो है सबसे फेमस थी उस वक्त में, और ये जो बुद्धिस्ट सेंटर था लर्निंग का फिफ्थ एंड सिक्स सेंचुरी के अंदर, और कुमार गुप्त ने इसको एस्टेब्लिश किया था। और नालंदा यूनिवर्सिटी कहाँ पर रहेगी आपकी? बिहार के अंदर, ठीक है। आगे हम करें question number seven, Banabhatta was the court poet of which empire. Banabhatta जो है किसके राज्य में कवि था? ये था हर्षवर्धन के राज्य में, इसने हर्षचरित्र लिखी थी बाणभट्ट ने। और अस्थाना कवि था, ये काफ़ी टॉप कवि था। अगर हम हर्षवर्धन का टाइम पीरियड पूछें तो सिक्स जीरो सिक्स से लेकर सिक्स फोर्टी सेवन के जो है बीच में टाइम पीरियड रहा था इसका, हर्षवर्धन का। और कदाम कादम्बरी भी जो है इसने लिखा था हर्ष जो है बाणभट्ट ने। आगे करिए question number eight, the first Indian ruler who establish the supremacy of Indian navy in the Arabian Sea was. ऐसा कौन सा रूलर था जिसने जो है सुप्रीमेसी कायम की थी अपनी नेवी की, कहाँ? अरेबियन सी के अंदर। तो ये था राजा राजा वन, जो चोला एम्पायर से था। आगे इनका लड़का हुआ राजेंद्र वन, ठीक है। आगे करिए question number nine, Which statement on the Harappan civilization is correct? इसमें से कौन सी स्टेटमेंट आपको करेक्ट बतानी है? तो इसमें जो आंसर हो जाएगा फोर्थ हो जाएगा, because the culture was not generally static. मतलब जो कल्चर था उनका एक जैसा नहीं रहा था। पहले उनके घर बहुत पक्के थे, गलियां पक्की थी, सड़कें पक्की थी, बाद में कुछ चीज़ें चेंज होने लगी थी, जैसे पोट्री में चेंज होने लगा था, कलर में चेंज होने लगा था उनकी पोट्री के अंदर। ठीक है, आगे question number 10, the first Tirthankara of the Jain was. First Tirthankara कौन थे? ये थे ऋषभ देव, पहले तीर्थंकार थे। ट्वेंटी थर्ड अगर पूछ ले पार्श्वनाथ, और ट्वेंटी फोर पूछ ले तो जो है महावीर स्वामी। आगे हम करें क्वेश्चन नंबर, जैसे महावीर, महावीर स्वामी हैं, अगर हम बात करें ऋषभ देव की तो इनको जो आदिनाथ का नाम भी बोला जाता था इनको बेसिकली, और इनको विष्णु का अवतार कहा जाता था। ठीक है, आगे question number 11, the great silk route to the Indians was opened by. Silk route जो है किसने ओपन किया था इंडियंस के लिए? जो इंडियंस था वो था Kanishka. Kanishka is right answer question number 11 का कनिष्क। और जो इस रास्ते से अफ्रीको यूरेशियंस, वेस्टर्न एशियंस, जो मेडिटेरेनियंस वाला इलाका है, यूरोपिया से जो, जो यूरोपियन से में कनेक्ट करता था, यही रास्ता था वो, जो अराउंड 6500 किलोमीटर का था अराउंड। ठीक है, और इसके अंदर जो है ये जो स्टार्ट किया था, ये स्टार्ट किया था हान डायनेस्टी ने इसको। ठीक है, हान डायनेस्टी ने इसको स्टार्ट किया था और जो सीधा सेंट्रल एशिया से कनेक्ट करता था। आगे करें question number 12, the ruler of which dynasty started the practice of granting tax free village to Brahmans and Buddhist monks. तो जो है किसने ब्राह्मण और बुद्धिस्ट मॉन्क्स को फ्री में ग्रांट किए थे, टैक्स फ्री विलेज दिए थे, बिल्कुल कोई टैक्स नहीं लिया था उनसे, वो थे सातवाहना डायनेस्टी के राजा। ठीक है, और सातवाहना डायनेस्टी में एक ही राजा फेमस हुआ है, उसका नाम था गौतमा पुत्र सतकर्णी। आगे question number 13, the most important text of Vedic mathematics is. जो है इसमें से कौन सा बताना है कि जो है मैथमेटिक्स की कौन सी किताब सबसे जो है इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, तो वो दी जो है Shulba Sutras will be right answer 13 का। और इसमें जो ज्योमेट्री के बारे में पूरा दे रखा है आपका। नेक्स्ट है question number 14, Yavanika and curtains was introduce in India theatre by the which of the following. तो ये जो है स्टार्ट किया था युवानिका, लाइक युवानिका अगर हम युवान, यवानी जो है एक वर्ड जो है इसका मतलब होता है ग्रीक वुमेन। ठीक है, तो ग्रीक्स ने इसको स्टार्ट किया था बेसिकली। ठीक है, आगे करें question number 15, Who started the Saka era? Saka era को जो है किसने यूज़ किया, मतलब जो स्टार्ट किया था, और गवर्नमेंट आज उसी को यूज़ करती है एज ए कैलेंडर के रूप में, ठीक है। सका एरा को तो कनिष्क ने स्टार्ट किया था, इसको इसको पहले ही बताया था मैंने। सेवेंटी एडी से लेकर जो है वन ट्वेंटी एडी तक इसका टाइम था। और इसका अगर हम बात करें राज्य की तो जो उज़-, उज्बेकिस्तान से लेकर पटना तक इसका पूरा राज्य फैला हुआ था। और जो इसकी कैपिटल थी कनिष्क की वो थी जो है पुरुषपुरा, और पुरुषपुरा का आज का नाम क्या है? पेशावर, जो कहाँ पर रहेगा आपका? पाकिस्तान में, राइट। आगे question number sixteen, what inspired the painting of Ajanta? Ajanta के जो पेंटिंग्स हैं उसके अंदर क्या चीज़ आपको देखने को मिलती है? कंपेशनेट बुद्धा। मैक्सिमम जो पेंटिंग है आपको जो किससे मिलेंगी रिलेटेड? बुद्धा से। इसके अंदर थर्टी रॉक्स कट्स केव्स हैं और डिपिक्ट करती हैं लाइफ ऑफ गौतमा बुद्धा, ठीक है। और आपको ये कहाँ देखने को मिलेगी? औरंगाबाद, महाराष्ट्र के अंदर, राइट। आगे करिए question number seventeen, who among the following was the first of invade India? सबसे पहले जो है भारत पे किसने आक्रमण किया था? वो डेरियस वन था, ठीक है, जिसने भारत पे सबसे पहले आक्रमण किया था। से-, अ, जो है एट सेवनटीन का आंसर हो जाएगा डेरियस वन। और अगर हम बात करें फिफ्टीन एटीन एडी में इसने जो है आक्रमण किया था, पर्सियन था ये जिसने इन्वेड किया था और इंडस वैली सिविलाइजेशन को जीत लिया था, जो इंडस वैली वाला, वाला जो एरिया है। एटीन में अगर हम पढ़े which among the following is the oldest dynasty, इसमें से जो है ओल्डेस्ट डायनेस्टी कौन सी है? तो सबसे पहले आए थे मौर्यंस। मौर्यंस के जो है बाद में जस्ट आए थे आपके गुप्ता वाले, ठीक है। मौर्यन के बाद गुप्ता, गुप्ता के बाद कुषाण, कुषाण मतलब कनिष्क वाला, और कनवा मतलब लास्ट में था अगर इस बात करें तो इसकी। तो मौर्यन सबसे पहले था, right answer will be Mauryan, ठीक है। मौर्य की अगर हम बात करें, मगध इनकी कैपिटल थी, बिहार यूपी वाला जो एरिया है। पाटलिपुत्र इनकी जो है, मगध जो है इसका मगध नाम था इसका, और इनकी कैपिटल जो थी वो थी पाटलिपुत्र। गुप्ता की बात करिए थ्री ट्वेंटी टू बीसी में इसको जो फाउंड किया गया था। और श्रीगुप्ता सबसे पहले कनिष्क में जो है कुषाण डायनेस्टी कनिष्क थी, कनिष्का से रिलेटेड थी कुषाण डायनेस्टी। आगे question number nineteen, with which of the following is the classes Jivaka Chintamani in the Tamil associated. Jivaka Chintamani एक जो है एपिक पोएम है, और अगर हम बात करें इसका मतलब होता है फेबुलस जैम, और इसको कंपोज किसने किया था? तो ये क्वेश्चन तो ये है कि इसके किससे रिलेटेड है जनता जीविका चिंतामणि, ये थी जैनिज्म से रिलेटेड है, सीधी सी बात है एक तो। दूसरा जो है त्रिथका थेवेयर इनका नाम था जो कंपोज की थी इन्होंने इसको, त्रिथुका थेवेयर के नाम से जो है जैन मॉन्क था, उसने इसको जो है स्टार्ट इसको लिखा था एपिक पोएम को। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है आपका, where did Lord Buddha breathe his last, कहाँ पर महात्मा बुद्ध की डेथ हो गई थी भाई? तो जो है कुशीनगर में उन्होंने जो आखिरी सांस ली थी अपनी, और परिनिर्वाणा बोला जाता है इसको, मतलब फाइनल निर्वाणा। और ऐसा कहा जाता है कि वो बीमार हो गए थे स्पाइसी खाना खाने से, या फिर उनको किसी ने पोर्क खिला दिया था, पोर्क मतलब सुअर का मांस। आगे question number twenty one, Who were the first king to issue gold coin India? First जो है गोल्ड कॉइन किसने इशू किए थे इंडिया के अंदर? वो थे इंडो ग्रीक्स राजाओं ने जो है सबसे पहले जो है इंडिया के अंदर इंडो ग्रीक्स के कॉइन्स जो है इंट्रोड्यूस किए थे। और अराउंड इसमें थर्टी किंग्स थे, तो जिन्होंने अलग अलग टाइम में अपने जो है किंग्स जो है उन्होंने सोने के सिक्के जारी किए थे। और उनके अंदर अपनी भाषाओं में नाम लिखवाए थे, जैसे खरोष्ठी, ब्राह्मी उस टाइम लिपि थी जो उसमें लिखे गए नाम उनके। आगे question number twenty two, where is Brihadeeswara temple situated? Brihadeeswara temple कहाँ पर रहेगा आपका? ये रहेगा थंजौर के अंदर, ठीक है। ट्वेंटी टू का हो जाएगा थंजौर, जो थंजौर कहाँ पर रहेगा आपका? तमिलनाडु में। और ये हिंदू टेम्पल है लॉर्ड शिवा का, और चोला एम्पायर ने बनवाया था इसको। अगर चोला एम्पायर की बात करें किसने बनवाया था? राजा राजा जो है चोला ने बनवाया था इसको, राइट। आगे करें twenty three, in Tamil literature the glorious books Silappatikaram and Manimekalai are related to. तो जो है ये दो बुकें हैं तमिल लिटरेचर में, किससे रिलेटेड रहेंगी आपकी? ये बुद्धिज्म से रिलेटेड हैं, राइट। और अगर इनके, अगर हम इनके ऑथर की बात करें, ये जो जिसने लिखी है इनको, ये होती Ilango Adigal, I L A N G, Ilango Adigal, Adil के नाम से, ठीक है, पोएट थे ये, राइट। आगे question number twenty four, who establish Mahabalipuram? Mahabalipuram को किसने एस्टेब्लिश किया था? ट्वेंटी फोर जो है ये तमिलनाडु के अंदर है, और महाबलीपुरम को इंट्रोड्यूस मतलब जो एस्टेब्लिश किया था वो था पल्लवा राजाओं ने, ठीक है, पल्लवा डायनेस्टी ने, पल्लवा किंग थे ये, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, ये तमिलनाडु के अंदर है। मल्लालपुरम भी नाम कहा जाता है इसका, जो है महाबलीपुरम का। और यहाँ के जो रूलर थे वो काफ़ी ग्रेट रेसलर थे, मतलब पहलवान थे। और नरसिम्हा वर्मन वन जो है उन्होंने जो है इसको इस्टेब्लिश किया था महाबलीपुरम को, ठीक है। आगे करिए question number twenty five, Dash caves are a network of sculpted caves located in जो है मुंबई हार्बर में जो है लोकेटेड हैं ये केव्स। ये कौन सी केव्स रहेंगी वहाँ पर? एलिफेंटा केव्स हैं, ठीक है। Twenty five will be Elephanta caves, ये हिंदू और बुद्धिस्ट केव्स हैं यहाँ पर। नेक्स्ट है question number twenty six, Gandhara school of art came into existence in the, Gandhara school जो आर्ट है वो किस टाइम में आई थी? Right answer is Mahayana sect. और ये जो महायाना सेक्ट है इसको लाने वाले कौन थे? जो गंधार स्कूल को बनाने में जो हेल्प की जिन्होंने, कनिष्क थे ये भी, ठीक है। और इनकी जो स्टाइलिश जो चीज़ें हैं आपको जो है तक्षशिला में देखने को मिलेगी। तक्षशिला जो यूनिवर्सिटी है पाकिस्तान के अंदर, आज तो पूरी बर्बाद हो चुकी है वो।
ठीक है, महायाना जो सेक्ट है ये मूर्ति पूजा करते थे। एक्चुअली जो बुद्धिज़्म है वो दो हिस्सों में डिवाइड हो गया था, महायाना और हीनयाना। महायाना जो मूर्ति जो मूर्ति पूजा है उसका, उसको करते हैं, का जो है पूजन करते हैं, और जो हीनयाना है वो मूर्ति पूजा को नहीं मानते हैं। ठीक है, आगे question number twenty seven, out of followings remain executed in Indus valley which one indicates the commercial and economics development. तो यहाँ पर जो है सबसे जो है कमर्शियल डेवलपमेंट क्या थी उनकी, हमें जो हमने वहाँ से खोद के निकाला, हमें बहुत सारी सील्स मिली थी वहाँ पर, जो मोहरें मिली थी, और कुछ मोहरें हमें मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन में मिली थी। इसका मतलब ये क्लियर हो गया था कि आपस में उनका जो ट्रेड होता था इंडस सिविलाइजेशन का और मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन का, राइट। सील्स ने हमारी बहुत हेल्प की हड़प्पा को जानने में। आगे अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की, who according to the Buddhist is believed to be the next incarnation incarnations of the Gautam Buddha. मतलब अगला जो है अवतार कौन सा आने वाला है महात्मा बुद्ध का, ऐसा कहा जाता है, तो वो रहेगा जो है ट्वेंटी एट में आ, कल्कि। I think Maitri will be right. Okay yes, Maitri, Maitri जो है राइट आंसर होगा। जो है मैत्री जो है अवतार वो लेने वाले हैं महात्मा बुद्ध इन फ्यूचर, कि वो जो है मैत्री अवतार लेंगे। आगे हम बात करें क्वेश्चन नंबर जो है twenty nine, who among the following were contemporary of Kanishka. Kanishka के कौन कौन कंटेम्प्रेरी थे, मतलब कौन कौन कनिष्क के राज्य में थे उस वक्त। एक अश्वघोष, अगर हम बात करें इसकी जो है एक पर, एक ट्रिक कह सकते हैं हम, एन ए वी नाव के नाम से है। तो एन मतलब नागार्जुन भी थे, नागार्जुन अश्वघोष भी थे और विश्वमित्रा भी थे। ठीक है, तीनों इनके राज्य में थे उस वक्त। अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर थर्टी की, which ruler build the Ellora temple. Ellora temple जो है किसने बनवाया था? राष्ट्रकूट ने बनवाया था ये। ठीक है, राष्ट्रकूट एम्पायर में जो है बना था ये। और आगे करें question number thirty one, who among the following also had the name Devanama Priyadarshi. Devanama Priyadarshi के नाम से जो है कौन फेमस था? तो one and only Mauryan king Ashoka थे, जिनको देवों का प्रिय कहा जाता था। ठीक है, बिलव्ड ऑफ गॉड्स जो है। और मस्की का जो इंस्क्रिप्शन है वहाँ पर अशोक नाम है इनका, और इनके जो इंस्क्रिप्शन है हर जगह मिले थे लगभग इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर, पाकिस्तान, बांग्लादेश, हर जगह इनके मिले थे।
कलिंगा वार के बाद जो है इन्होंने बौद्ध धर्म को अपना लिया था। आगे हम करें question number thirty two Mahabalipuram was founded by Mahabalipuram को किसने फाउंड किया था? तो ये थे Narasimha Varman will be right answer ठीक है, ये भी जो है तमिलनाडु में है महाबलीपुरम। ये पहले भी क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। ग्रेट रेसलर थे, ये सभी मैंने आपको बता दिया। शोर टेंपल आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर। ग्लोरी ऑफ शिवा, मतलब जो है एक प्रकार कहें तो भगवान शिव को जो है लोग काफ़ी ज़्यादा जो है वर्शिप करते थे, उन्होंने इनके टेंपल भी बनवाई। Question number thirty three, which of the following craftsmanship was not practised by Aryans. Aryans जो है किसके बारे में कुछ नहीं जानते थे, मतलब कि ये प्रैक्टिस नहीं करते थे, इसका यूज़ नहीं करते थे, पोट्री करते थे, ज्वेलरी करते थे, कारपेंट्री, बट ब्लैक स्मिथ के बारे में उनको कोई नॉलेज नहीं थी। अगर हम बात करें अर्ली वैदिक एज में, स्टार्टिंग में जो आर्यंस थे उनको लोहे की कोई जानकारी नहीं थी। जो पोस्ट वैदिक एज में उसमें आयरन एज उसको हम बोलते हैं, जहाँ पर आर्यंस को पूरी जानकारी हो गई थी लोहे के बारे में, ठीक है। और हड़प्पन्स के लोगों के बारे में जो है उसको भी जो है हड़प्पन जो सिविलाइजेशन थी उसमें भी जो है लोहे की कोई जानकारी नहीं थी उन लोगों को। Question number thirty four, Muhammad bin Qasim conquered Sindh in the year. Muhammad bin Qasim ने जो है सिंध को कब जीता था? ठीक है, सेवन ट्वेल्व एडी के अंदर, ठीक है। और सिंध पर इन्होंने हमला कर दिया था और फाउंडेशन कर ली थी इस्लामिक जो है अपनी इस्लामिक धर्म की और इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर, ठीक है। आगे हम बात करें question number thirty five, the Kailashnatha temple, Shiva temple जिसको हम बोलते हैं, at Kanchipuram contain containing sculptures with painting in the inner wall was built by. जो अंदर की जो पेंटिंग्स हैं कैलाशनाथ टेंपल में, भगवान शिव का जो टेंपल है वो कांचीपुरम के अंदर, उसके अंदर स्कल्पचर्स बनवा रखी है, वो अंदर वाली जो दीवारों पे, वो किस राजा ने बनवाई थी? वो थे नरसिम्हा वर्मन ने बनवाई थी भाई। Right answer will be two. Next करें question number thirty six, the earliest city discovered in the India was. सबसे पहली सिटी इंडिया में कौन सी डिस्कवर हुई थी? हड़प्पा, ठीक है। और इसको जो खोज है किसने की? दयाराम साहनी ने। अगर हम बात करें मोहनजोदड़ो, ये थे जहाँ राखेल दास बनर्जी। और हड़प्पा जो है ये आपको जो है रावी नदी किनारे मिलेगी, और जो मोहनजोदड़ो है ये आपको सिंधु नदी के ऊपर मिलेगी सिटी, ठीक है। आज ये दोनों सिटी जो है आपको पाकिस्तान में देखने को मिलेंगी, राइट। आगे करिए question number thirty seven, the famous rock cut temple of Kailasa is, जो है जो फेमस रॉक का टेम्पल बना रखा है कैलाश के अंदर, जो भगवान शिव का टेम्पल है, वो जो है कहाँ पर आपको देखने का मिलेगा? थर्टी सेवन का ये रहेगा आपका एलोरा के अंदर, ठीक है। और इसमें अगर हम बात करें ये द्रवे द्रविडियन जो आर्किटेक्चर में बना रखा है इसको, एक्चुअली इसके अंदर थर्टी फोर मोनेस्ट्रीज हैं, और ये जो है एक सिंगल रॉक जो है सिंगल रॉक से कट के मतलब कटिंग करके इसको बना रखा है पूरा, और अराउंड टू किलोमीटर में फैला हुआ है, और एट सेंचुरी के अंदर बनाया गया था इसको राष्ट्रकूटों के द्वारा। कृष्णा वन जो है राजा, उनको जो है इसका बनाने का श्रेय दिया जाता है, ठीक है। आगे करें question number thirty eight, एपिग्राफी मीन्स, एपिग्राफी का मतलब होता है स्टडी ऑफ इंस्क्रिप्शन। इंस्क्रिप्शन की अगर हम बात करें, रॉक्स के ऊपर जो लिखी हुई चीज़ें हैं, पिलर के ऊपर, टेंपल वॉल्स के ऊपर, कॉपर प्लेट्स जो हो गई हैं, अदर जो भी चीज़ें हैं, राइटिंग मटेरियल लिखना किसी भी चीज़ के ऊपर, उसका इंस्क्रिप्शन बोलते हैं। एपिग्राफी का मतलब यही होता है कि स्टडी ऑफ इंस्क्रिप्शन करना। आगे question number 39, which among the following has not been found in the excavation of Harappan site. इनमें से जो है कोई क्या चीज़ जो है हड़प्पन साइट में आपको देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। ड्रेन्स एंड वेल, वहाँ पर ड्रेनेज सिस्टम अच्छा था, वेल कुएँ थे वहाँ पर, फोर्ट किले बनवा रखे थे, रिजर्वर पानी को रिजर्व जो है रिजर्व करने के लिए उन्होंने बना रखे थे अपने, ठीक है। और रेन हार्वेस्टिंग प्रॉपरली थी उनकी प्रॉपर। बट टेम्पल्स एंड शिखरा, वहाँ पर कोई मंदिर नहीं मिला हमें, ठीक है। तो वो चीज़ जो चीज़ हमें नहीं मिली वहाँ पर कोई टेम्पल नहीं मिला, कोई शिखर। शिखर का मतलब होता है एक ऊंचाई, जैसे हम लोग अपने टेम्पल होते हैं एक ऊंचाई सी होती है हमारे ऊपर से। शिखरा मतलब माउंटेन पीक भी कह देते हैं इसको हम, ठीक है। नॉर्थ इंडिया में ऐसे टेम्पल बनते हैं शिखरों वाले, ठीक है। तो ये था आपका ancient history का पार्ट वन। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thank you.